हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका pritafm में। आप सुन रहे हैं love with gangster. Ira study room से नम आँख लिए निकलती है और सीधे अपने रूम में जाती है और बेड पर किसी बेजान की तरह गिरकर रोने लगती है। उसे दुख इस बात का था कि अगर वो आयु से मिल भी लेगी तब भी वो उसे कभी नहीं अपनाएगा, क्योंकि उसे पहले ही किसी और ने छू लिया है, वो पहले ही किसी और से शादी कर चुकी है। ईरा यही सब सोच सोच कर रोए जा रही थी और सही भी तो था, एक लड़की के पास उसका शरीर ही होता है जिसे वो किसी और को अपनी मर्जी से सौंपना चाहती है, जिससे वो प्यार करती है, जिस पर वो भरोसा करती है। पर उसके शरीर को तो कोई ज़बरदस्ती अपना बना चुका था, तो अब वो किस मुंह से अपने प्यार के पास जाएगी, किस मुंह से वो ये बताएगी कि वो भी उससे बहुत प्यार करती है। इन 13 सालों में ईरा बस सिसक सिसक कर रो रही थी। कुछ देर बाद वो शांत होती है और वॉशरूम में जाकर अपना फेस वॉश करती है। वो मिरर में खुद को देखती है तो उसका पूरा चेहरा लाल हो गया था, आंखें लाल हो गई थी रोते रोते। वो मुंह धोकर बाहर आती है और उस दिए गए एड्रेस पर जाने के लिए डार्क हाउस से बाहर निकलती है, पर गेट पर ही उसे दो बॉडीगार्ड्स मिल जाते हैं। ईरा समझ जाती है कि उस डेविल ने ही मेरे पीछे इन्हें लगाया होगा। वो कुछ नहीं बोलती और बाहर निकल जाती है। एक गार्ड आकर बुगाती का गेट ओपन करता है। ईरा उसमें बैठ जाती है और वो बुगाती हवा को चीरते हुए वहां से निकल जाती है। इधर अव्यान स्टडी रूम में अपनी किंग साइज चेयर पर अपना सिर टिकाए आंख बंद किए था। वो कुछ सोच रहा था और उसके फेस पर अलग ही चमक थी। कुछ देर बाद मुंबई के आउट एरिया में एक पुराने से मकान के आगे ईरा की लेविस बुगाती आकर रुकती है। एक गार्ड आकर उसका गेट खोलता है। ईरा बाहर आती है। उसके छोटे से चेहरे पर उस घर को देखकर एक अलग ही खुशी थी। उसे अपने बचपन की बहुत सारी यादें याद आने लगती है। उस घर को देखकर ईरा अंदर जाने लगती है और उनके पीछे गार्ड्स भी अंदर जाने लगता है। ईरा उनको पीछे आता देख रुक जाती है और उनकी तरफ मुड़कर गुस्से से बोलती है, क्या मैं छोटी बच्ची दिख रही हूँ जो आपसे मुझे इस छोटे से घर में भी प्रोटेक्ट करने आ रहे हैं? यहाँ कौन सा तुम लोगों के बॉस के जैसा डेविल बैठा है जो मुझे खा लेगा? अपने बॉस के बारे में डेविल और इतना भला बुरा सुनकर उन गार्ड्स की तो हालत खराब हो जाती है। वो डरते हुए बोले, सॉरी मैम, पर बॉस का ऑर्डर है आपको हर जगह फॉलो करने की। ईरा चिढ़ते हुए बोली, क्या बॉस बॉस लगा रखा है तुम सब ने? मुझे कुछ नहीं पता, ये मेरे ऑर्डर्स हैं। अगर तुम लोग अभी मेरे पीछे आए तो तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा पाएगा। वो सब <coughs> वो सब अपने लेडी बॉस की इतनी डरावनी धमकी सुनकर घबरा जाते हैं, पर फिर उन्हें अपने बिग बॉस के ऑर्डर्स याद आते हैं। उन लोगों की हालत ऐसी थी कि आगे कुआं तो पीछे खाई। ईरा उन लोगों को डरता देख फिर बोली, देखो मुझे बस 5 मिनट का ही काम है अंदर, इसलिए तुम सब मेरा यहीं वेट करो, मैं तुरंत आ रही हूँ। ये कहकर ईरा तुरंत अंदर चली जाती है और गार्ड्स लाचारी से वहीं खड़े रहते हैं। ईरा जब घर के अंदर पहुंचती है तो अंदर से कुछ आवाज़ें सुनती है, तो वो गेट पर नॉक करती है। वो बहुत एक्साइटेड थी अपनी रमा दादी से मिलने के लिए, पर जब गेट खुलता है तो उसकी स्माइल गायब हो जाती है। गेट पर कोई दूसरी औरत खड़ी थी। वो ईरा को ऊपर से लेकर नीचे तक देखती है और फिर बोलती है, कहिए क्या काम है, किससे मिलना है आपको? ईरा मायूसी के साथ बोली, यहाँ तो रमा दादी रहती थी ना अपने बेटे के साथ। वो औरत मना करते हुए बोली, यहाँ कोई रमा नहीं रहती और ना ही कोई उनका बेटा, ये घर मेरा है और 8-10 साल से हम यहीं रह रहे हैं। ईरा बिल्कुल उदास हो जाती है ये सुनकर और वो सॉरी बोलकर वहाँ से बाहर की ओर चली जाती है। वो औरत भी अपना गेट बंद कर लेती है। ईरा उदासी के साथ खुद से बोली, अब मैं क्या करूँ, अब रमा दादी को कहाँ ढूंढूं, एक यही घर तो पता था मुझे। फिर कुछ सोचते हुए बोली, शायद भाई को पता हो कि वो कहाँ है इस टाइम, हाँ मुझे भाई से पूछना चाहिए। लेकिन फिर उदास होते हुए बोली, पर भाई तो मुझसे बहुत नाराज़ है और उस डेविल को पता चला कि मैंने अपने भाई से बात की तो वो कहीं वो सायरा को और आंटी को कुछ ना कर दे। Oh God please help me. वो बिल्कुल हेल्पलेस फील कर रही थी। वो वहाँ से बाहर आती है तो गार्ड्स उस गेट पर ही मिल जाते हैं। वो जल्दी से जाकर गेट ओपन करते हैं और ईरा उसमें बैठ जाती है और उन लोगों की कार डार्क हाउस की तरफ बढ़ जाती है। इधर कॉटेज में मिस्टर बॉस और उसका असिस्टेंट बीबी उर्फ बिहारी प्रसाद बैठे थे। Mister boss round shape hat लगाए ड्रिंक कर रहे थे और गुस्से में बोले जा रहे थे, आखिर वो समझता क्या है खुद को, मेरे मॉल के कंस्ट्रक्शन पर पूरे के पूरे शेयर अपने नाम करवा लिया और मुझे सिर्फ 15% ही दिया। ये कहकर वो गुस्से से ड्रिंक कर रहा था। उसकी बात पे बिहारी प्रसाद बोला, वो का है ना बॉस, वो के अंदर बहुत जिगरा बा इस सब करने के खातिर, तभी तो वो पार्टी में आकर आपके ही सारे शेयर्स अपना नाम करवा लिया। वो का कहते हैं असली शेर।
उसकी बात पर मिस्टर बॉस गुस्से से अपनी बोतल पटकते हुए बोले, वो शेर है तो मैं भी चूहा नहीं हूँ, मैं उसे सबक सिखा कर रहूंगा। पता करो उसकी नई नवेली दुल्हन कहाँ है इस समय। बिहारी प्रसाद डरते हुए बोला, बॉस एक बार फिर सोच लो, अगर उनका पता चला तो आप दुनिया से गए समझो। मिस्टर बॉस गुस्से से उसे घूरने लगे तो बिहारी प्रसाद चुपचाप वहां से अपना काम करने चला गया। इधर ईरा अभी रास्ते में ही थी, तभी उन लोगों की कार अचानक से रुक जाती है। तो ईरा एक गार्ड से पूछती है, क्या हुआ, कार क्यों रोक दी? गार्ड बोला, मैम रुकिए, देखकर बताता हूँ, शायद कोई प्रॉब्लम हो गई है। ईरा कुछ नहीं कहती, सर सीट से टिका देती है। जो गार्ड बाहर चेक करने गया था वो जब अपनी कार की टायर को देखता है तो शौक हो जाता है, क्योंकि वहाँ आसपास बहुत सारी कीलें गिरी हुई थी, जैसे किसी ने जानबूझकर किया हो ये सब। हालांकि वो गार्ड्स बहुत ट्रेन थे पर हाई प्रोफाइल वाले थे, इसलिए वो लोग तुरंत इस बात को समझ जाते हैं कि अभी उन पर अटैक होने वाला है। वो लोग ये सोच ही रहे थे कि तभी गोलियां चलने की आवाज़ आने लगती है। ईरा डर के मारे तुरंत उठ जाती है और गाड़ी के बाहर देखने लगती है। ईरा बहुत घबरा जाती है। तभी एक गार्ड जल्दी से आकर ईरा से बोला, मैम प्लीज़ आप अंदर ही रहना, बाहर मत आइएगा, हम सब संभाल लेंगे यहाँ। ईरा डरते हुए बोली, पर ये सब क्या है, ये गोलियां क्यों चल रही है? वो गार्ड अपनी गन निकालते हुए बोला, मैम किसी ने हम पर अटैक कर दिया है और अभी हम दो ही लोग हैं, इसलिए आप कार से बाहर मत आइएगा। ये कहकर वो दोनों गार्ड्स अपनी अपनी गन निकालकर शूट करने लगते हैं। चारों तरफ गोलियां ऐसे चल रही थी जैसे कि दिवाली हो। ईरा डरी सहमी सी कार के अंदर ही बैठी थी। तभी तीन चार कार आकर ईरा के कार और उन दो गार्ड्स को घेर लेते हैं। ईरा विंडो से बाहर देखती है, उस कार से बहुत सारे लोग निकलते हैं और उनके हाथ में गन थी। ईरा बहुत घबरा गई थी। वो दोनों गार्ड्स किसी शेर की तरह उन सब पर वार कर रहे थे। तभी कोई पीछे से दोनों गार्ड्स के पैर पर गोली चला देता है। वो दोनों समझ नहीं पाते और घुटनों के बल गिर जाते हैं, पर तब भी वो दोनों शूट कर रहे थे। जिसने पीछे से वार किया था वो उन सब का लीडर था। तभी उसके पास किसी का कॉल आता है और वो बोलता है, जी बॉस, हमने उन लोगों को घेर लिया है। उधर से कोई बोला, खत्म करो और मेरी जान को मेरे पास लेकर आओ जल्दी, और याद रहे मेरी जान को एक खरोच तक नहीं आनी चाहिए। इधर से वो लीडर बोला, जी बॉस, हम मैडम को लेकर आते हैं। ये कहकर वो आदमी कॉल कट कर देता है और उधर वाला आदमी किसी शैतान की तरह हंसने लगता है।
ईरा कार में बैठी थी, उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। वो बाहर हो रहे खून खराबे को बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। तभी कोई उसके गेट को बाहर से अनलॉक करता है। ईरा घबरा जाती है। ये वही उन सब का लीडर था। वो आगे आकर ईरा का हाथ पकड़कर उसे खींचते हुए कार से बाहर निकालता है। ईरा रोते हुए उससे अपना हाथ छुड़ाते हुए बोली, क्या क्या कर रहे हो ये तुम, छोड़ो मुझे, प्लीज छोड़ो मुझे। पर वो आदमी नहीं सुनता और ईरा को खींचते हुए कार से बाहर निकाल देता है। ईरा जब नीचे जमीन पर देखती है तो उसके गार्ड्स नीचे खून से लथपथ बेहोश पड़े थे। ईरा और तेज रोने लगती है और रोए हुए भी रो भी क्यों ना, उसने आज तक ये सब सिर्फ फिल्मों में ही देखा रखा था और अब उसकी लाइफ में ये सब रियल में हो रहा था। वो ये सब कैसे ही सहन कर लेती। वो आदमी किसी राक्षस की तरह ईरा को खींचते हुए अपनी कार में ले जाता है। ईरा उससे छूटने की कोशिश कर रही थी। तभी 6-7 कार वहां आकर रुकती है। उन सभी कारों में एक ही नेम प्लेट लगा हुआ था और एक ही तरह का सिंबल लगा हुआ था। वो सारी कार आकर उन सभी को घेर लेती है। वो आदमी कार देखकर समझ जाता है कि ये किसकी कार है। वो आदमी अपने सभी आदमियों को ऑर्डर देता है, शूट देम। उन सभी कार से वेल ट्रेंड बॉडीगार्ड्स निकले और उन सभी के हाथ में राइफल थी और वो लोग एक दूसरे पर गोलियों की बरसात करने लगे। तभी पीछे से एक लग्जरियस मर्सिडीज आकर रुकी और उसमें से एक हैंडसम, अट्रैक्टिव और चार्मिंग लड़का बाहर निकला। उसके फेस पर कोई इमोशन नहीं था। उसके हाथ में साइलेंसर गन थी जिसे उसने उस आदमी के हाथ पर पॉइंट कर रखा था जिस हाथ से आदमी ने ईरा को पकड़ा था। वो ट्रिगर दबाता है और इतनी दूर से भी उसका निशाना बिल्कुल उसी आदमी के हाथ पर लगता है। वो आदमी एक तेज चीख के साथ ईरा के हाथ को छोड़ देता है। ईरा तुरंत पीछे हट जाती है और उस ओर देखने लगती है जहां से किसी ने गोली चलाई थी। ईरा जब वहां देखती है तो द अव्यान रावल अपने एक हाथ को अपने पैकेट में डाल और दूसरे हाथ से गन को पकड़े, आंखों में ब्लैक गॉगल्स लगाए, 3 पीस सूट जो ब्लैक कलर का था, वो किसी गैंगस्टर से कम नहीं लग रहा था और बड़े ही स्टाइल और एटीट्यूड में खड़ा था। धूप की वजह से उसकी पूरी बॉडी अलग तरह से चमक रही थी और उसका गोरा रंग और भी कमाल का लग रहा था। ईरा उसे देखकर और गुस्से में आ जाती है और रोते हुए उसके पास आ जाती है और चिल्लाते हुए बोली, ये सब तुम्हारी वजह से हो रहा है। आज मेरी ज़िंदगी खून खराबे से भर चुकी है। तुम्हारी दुश्मनी की वजह से सब मुझे टारगेट कर रहे हैं।
अव्यान ईरा की बातें गौर से सुन रहा था। वो ईरा को अपने पास खींचकर उसे कमर से टाइट पकड़ लेता है और उसके माथे पर किस करते हुए नॉर्मल आवाज़ में बोला, तुम्हें कैसे पता कि ये लोग मेरी दुश्मनी की वजह से कर रहे हैं? ये भी तो हो सकता है कि ये लोग सिर्फ तुम्हें ही लेने आए हों। ईरा उसकी बाहों से छूटते हुए और ना समझते हुए बोली, what do you mean, मुझे लेने आए हो? मेरी यहाँ किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, इनफैक्ट मैं तो ठीक से जानती भी नहीं यहाँ। अव्यान उसे गले लगाते हुए अपनी गन को उस आदमी के माथे पर पॉइंट करते हुए बोला, तुम बहुत, बहुत भोली हो अभी, पर धीरे धीरे सब जान जाओगी। कहकर वो ईरा के कंधे पर अपना चिन टिकाकर उस आदमी के ऊपर गोली चला देता है और वो आदमी तुरंत वहीं मर जाता है। ईरा तो अपने इतने करीब से गोली चलने से एकदम डर जाती है और अव्यान को कसकर पकड़ लेती है। अव्यान भी उसे अपनी बाहों में भर लेता है और उसे शांत कराते हुए बोला, काम डाउन वाइफी, वो मर गया, मैंने उसे मार दिया क्योंकि उसने तुम्हें मुझसे दूर करने की कोशिश की, और भी बाकी सब मरेंगे जो जो तुमको मुझसे दूर करेंगे। ईरा अव्यान की इतनी खतरनाक बातों को सुनकर बेहद डर जाती है और धीरे से एक नज़र उस आदमी को देखती है जो मर चुका था। ईरा जल्दी से अपनी नज़रें हटा लेती है। अव्यान उसे अपनी बाहों में उठाकर कार में ले जाता है और वो दोनों सीधे डार्क हाउस की तरफ चले जाते हैं। कुछ देर बाद डार्क हाउस के बाहर अव्यान की मर्सिडीज आकर रुकती है। ईरा डर और टेंशन की वजह से कार में ही सो जाती है। अव्यान उसे अपनी बाहों में उठाकर डार्क हाउस के अंदर ले जाता है और ईरा को बेड पर अच्छे से लिटा देता है। फिर उसके होठ पर हल्की सी किस करके बाहर निकल जाता है। इस समय उसकी आंखों में खून था जो अभी तक ईरा के आगे शांत था, वो अभी गुस्से में जल रहा था। वो सीधा अपने स्टडी रूम में आ जाता है। वहाँ रंजन और एक भरोसेमंद गार्ड पहले से ही उसका वेट कर रहे थे। जब वो दोनों अव्यान को ऐसे देखते हैं तो थर थर कांपने लगते हैं। अव्यान भी सीधे जाकर अपनी किंग साइज चेयर पर बैठ जाता है। अव्यान के भाव पूरी तरह गुस्से में बदल चुका था। उसके सामने खड़े रंजय और गार्ड की हालत पूरी तरह खराब थी। अव्यान एक लुक रंजन को देता है तो रंजन जल्दी से आगे आकर डरते हुए बोला, बॉस, उन्होंने ही लेडी बॉस का किडनैप करवाने की कोशिश की है। अव्यान ये सुनकर दांत पीसते हुए बोला, उन्हें क्या लगता है वो कुछ भी करेंगे और मैं देखता रहूंगा? नहीं, ये उनकी गलतफहमी है। फिर बॉसी टोन में बोला, मुंबई और पुणे के आसपास के उनके जितने भी फार्म हाउस और बिल्डिंग्स हैं सब अगले 1 घंटे में राख में मिल जाने चाहिए। रंजय तुरंत बोला, जी बॉस, हो जाएगा। फिर अव्यान अपने हाथ से उन दोनों को जाने का इशारा करता है और वो दोनों जाने लगते हैं। तभी अव्यान उन्हें रोकते हुए बोला, काहिरा के लिए जेट रेडी है ना इवनिंग में? रंजय बोला, यस बॉस। अव्यान हम कहता है और वो लोग बाहर चले जाते हैं। अव्यान अपनी आंखें बंद करके कुछ सोचने लगता है। तभी उसके फ़ोन पर किसी का कॉल आता है, जिसे देखकर अव्यान की मुट्ठियां कस जाती है और वो कॉल पिक कर लेता है। उधर से एक आदमी अव्यान से मजाक उड़ाने के लहजे में बोला, वो हो क्या बात है, वर्ल्ड के most popular gangster and businessman आज बहुत गुस्से में लग रहे हो, not bad. फिर वो आदमी कड़वेपन से बोला, कब तक बचाओगे मेरी जान को मुझसे? आखिर तुम्हारी औकात ही क्या है मेरे आगे जो तुम मेरी जान को मुझसे छीन रहे हो? इधर अव्यान एक सरकास्टिक स्माइल करते हुए बोला, ओह रियली, आपकी वो आपकी है? अपनी घटिया जुबान से मेरी वाइफ का जिक्र भी मत करिए आप। वो आदमी बेरहमी से बोला, तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे ज़बरदस्ती अपने पास, उसे ज़बरदस्ती अपने पास रखे हो तो वो रह लेगी तुम्हारे पास? भूलो मत, उसे अपना मेरे पास ही है और इस बार वो अपनी मर्जी से आएगी मेरे पास। ये कहकर वो किसी पागल की तरह हंसने लगता है और अव्यान गुस्से से उसके फ़ोन को काट देता है। अव्यान उस आदमी के कहने का मतलब बेखूबी समझ रहा था। फिर वो एक खतरनाक स्माइल करते हुए बोला, कभी नहीं, प्रिंसेस हमेशा से मेरी थी और मेरी ही रहेगी, फिर चाहे इसके लिए मुझे कुछ भी करना क्यों ना पड़े। ये कहकर वो अपने लैपटॉप पर काम करने लगता है। इसी तरह शाम हो जाती है और जैसे ही अव्यान ने ईरा को धमकी दे रखी थी कि वो उसके साथ जाएगी, इसलिए ईरा भी नॉर्मल ही रेडी हो जाती है। उसने क्रीम कलर का फुल लेंथ ड्रेस पहन रखा था, उस पर लेदर का येलो हाफ कोट डाल रखा था। वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही थी। अव्यान ने ब्लैक पैंट और शर्ट के साथ फुल लेंथ कोट डाल रखा था, जो उसकी लंबी पर्सनालिटी पर बहुत अट्रैक्टिव लग रहा था। दोनों डार्क हाउस से बाहर आते हैं और ईरा के फेस पर कोई इमोशन नहीं था और वही हाल अव्यान का भी था, उसके फेस पर भी इस टाइम कोई इमोशन नहीं था। दोनों कार में बैठते हैं। ईरा विंडो सीट से सट कर बैठी थी। अव्यान अपने टैब में कुछ कर रहा था और ड्राइवर कार को अव्यान के प्राइवेट एयरपोर्ट की तरफ बढ़ा रहा था। अव्यान कुछ देर बाद अपने टैब को ऑफ कर देता है और ईरा के चांद जैसे फेस को देखने लगता है, जो विंडो से सिर टिकाए अपने ही ख्यालों में गुम थी। तभी अव्यान कार का मिडिल पार्टीशन ऑन कर देता है और कार दो पार्ट में बट जाता है। फिर तभी ईरा को अपने कमर पर किसी का गर्म हाथ फील होता है। ईरा जब तक देख पाती कि क्या था ये सब, तब तक वो अव्यान की गोद में जा चुकी थी। अव्यान उसे अपनी बाहों में भरते हुए उसके छोटे से चेहरे को अपनी तरफ करते हुए बोला, जब मैं तुम्हारे साथ हूँ तो तुम बाहर की बोरिंग सी चीज़ें क्यों देख रही हो, मुझे देखो ना।
ईरा उससे छूटने की कोशिश करते हुए बोली, सीरियसली तुम्हें देखूं मैं? इससे अच्छा तो मैं अंधी हो जाऊं अगर मुझे तुम्हें देखना पड़े तो। अव्यान हल्की सी स्माइल करते हुए बोला, my sweet heart, मैं इतना भी बुरा नहीं दिखता कि तुम ऐसी बातें करो, और अब कर दिया है तो सजा मिलेगी। ईरा पूरी तरह चिढ़ते हुए बोली, क्यों सजा मिलेगी? और गलत थी उसकी बात उसके गले में अटक जाती है, क्योंकि अव्यान उसके नर्म होठों को अपने सख्त होठों से ब्लॉक कर देता है और उसे पैशनेटली किस करने लगता है। ईरा गुस्से से उसके ब्रॉड चेस्ट पर अपने छोटे छोटे हाथों से मुक्के मार रही थी और खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी, पर अव्यान के इतनी बड़ी बॉडी के आगे ईरा का नाजुक सा शरीर कुछ नहीं था। अव्यान ईरा के बालों से खेलते हुए उसके लोअर लिप्स को सक कर रहा था और फिर ऊपर लिप्स को लिक करने लगा। इसी तरह वो पूरी ताकत के साथ ईरा को इंटेंस और डीप किस कर रहा था। कार का माहौल बेहद गर्म हो चुका था। उन दोनों की सांसें आपस में घुल रही थी। ईरा स्ट्रगल करते करते थक चुकी थी। अव्यान हालांकि उसके कमर को टच करना चाह रहा था, पर ईरा ने फुल लेंथ ड्रेस पहन रखा था, जिससे अव्यान उसके अंदर हाथ नहीं डाल पा रहा था और उसकी चिढ़ साफ साफ उसकी आंखों में दिख रही थी। पर ईरा ने अपनी आंखें कसकर बंद कर रखी थी, जिससे उसे ये सब पता नहीं चला। अव्यान ईरा को सीट पर लिटा देता है। ईरा की आंखें नम हो जाती है, पर अव्यान उसके होठों को नहीं छोड़ता। वो उसे ऐसे ही किस करते हुए सीट पर लिटा देता है और पीछे से उसके ड्रेस की जीप खोलने लगता है। ईरा की आंखों में उसको लेकर नफरत साफ दिख रही थी, पर अव्यान कहाँ रुकने वाला था। वो उसकी जीप खोल देता है और उसके अंदर अपने हाथ डाल उसकी कमर, पेट और धीरे धीरे करके ऊपर की ओर बढ़ जाता है। ईरा को सांस लेने में अब प्रॉब्लम हो रही थी। अव्यान को फील होता है तो वो हल्के से दूर होता है, पर वो छोड़ता नहीं ईरा को। उसके हाथ अभी तक ईरा के ड्रेस के अंदर थे। ईरा लंबी लंबी सांसें लेते हुए नफरत से बोली, you bastard, red cheater, such a inferior animal, I am having on my pair, leave me. Ira की गालियां सुनकर अव्यान को बहुत तेज हंसी आने लगी। वो हंसते हुए बोला, ओ my little wife, इतने अच्छे अच्छे नाम, और मुझे पता है तुम्हारे पीरियड्स आए हैं, इसलिए तो मैं इससे काम चला रहा हूँ, वरना मैं तुमको बिल्कुल नहीं छोड़ता। ईरा उसे खुद दूर धक्का देते हुए बोली, तब भी ये घटिया हरकत कर रहे हो, कम से कम कुछ दिन तो मुझे जीने दो। अव्यान हंसते हुए उसके ऊपर से उठ जाता है और ईरा की ड्रेस बंद कर देता है। फिर उसके बालों को भी सही करने लगता है जो पूरे बिखर गए थे। उसके किस करने से ईरा उससे दूर हो जाती है। अव्यान भी अपने कपड़े ठीक करके बैठ जाता है। तभी उनकी कार रुक जाती है और ड्राइवर बोलता है, बॉस पहुंच गए।
अव्यान बोलता है और कुछ गार्ड्स आकर गेट खोलते हैं। अव्यान ईरा का हाथ पकड़कर कार से बाहर निकलता है। फिर वो लॉन्ग अपने प्राइवेट जेट की तरफ बढ़ जाता है। उनके साथ उनका पीए रंजन पहले से ही उनका वेट कर रहा था और सभी जाकर जेट पर बैठ जाते हैं। तभी अव्यान के फ़ोन पर फिर उसी आदमी का फ़ोन आता है। अव्यान के फेस पर एक इविल स्माइल आ जाती है और वो ईरा के साइड में बैठते हुए ईरा के हाथ पकड़ते हुए उस आदमी से बोला, तो बताइए, न्यूज़ तो मिली गई होगी आपको। ईरा अपने हाथों को उससे छुड़ाने की कोशिश कर रही थी पर कोई मतलब नहीं था। उधर से वो आदमी बेहद गुस्से में बोला, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी प्रॉपर्टी बर्बाद करने की? तुमको मैं अब नहीं छोड़ूंगा, you wait and watch. Avyan signature smile करते हुए बोला, okay, I am desperately waiting. ये कहकर वो कॉल कट कर देता है और उनका जेट काहिरा मिस्र के लिए उड़ान भर लेता है। काहिरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ऐसा माना जाता है कि ये अफ्रीका का दूसरा सबसे व्यवस्थित हवाई अड्डा है। अव्यान का जेट इसके प्राइवेट एरिया में आकर रुकता है। ईरा तो सफ़र में ही सो चुकी थी और अव्यान उसे अपनी गोद में लेकर जेट से नीचे उतरता है। चूँकि अव्यान दुनिया का मोस्ट गैंगस्टर और बिजनेस टाइकून था, इसलिए उसकी कई देशों में बहुत सारी प्रॉपर्टीज थी और ऑफिसेज थे। इसलिए अव्यान अब जब एयरपोर्ट से बाहर आता है तो उसके गार्ड्स उसे लेने आए हुए थे और फिर अव्यान अपने बंगले की तरफ उन सब के साथ निकल जाता है। कुछ देर बाद अव्यान की आलीशान मर्सिडीज एक शानदार इजिप्टियन वाइट बंगले के आगे आकर रुक जाती है। वो बंगला काफ़ी शानदार लग रहा था। अव्यान ईरा को ऐसे ही बाहों में लेकर अपने बेडरूम में ले जाता है और उसे किंग साइड राउंड बेड पर अच्छे से लिटाकर एसी का टेम्परेचर नॉर्मल मोड में करके उसे ब्लैंकेट से कवर कर देता है। फिर एक नज़र ईरा के प्यारे से फेस को देखता है जो बहुत सुकून से सो रही थी। अव्यान झुककर उसके पिंक होठों पर लाइट की किस करता है और खुद फ्रीज होने चला जाता है। हालांकि अब सुबह हो चुकी थी, इसलिए अव्यान रेडी होकर सीधे अपने ऑफिस के लिए निकल जाता है, क्योंकि उसके आने वाले 4-5 दिन बहुत बिजी रहने वाले थे और उसका प्रोजेक्ट भी काफ़ी बड़ा था, इसलिए वो अब काम ही अपने बंगले पर आने वाला था। सुबह के 10 बज चुके थे, तब कहीं जाकर ईरा की बड़ी बड़ी पलकें धीरे धीरे खुलती है तो उसे एक पल समझ ही नहीं आता कि वो कहाँ है। फिर उसे रात का याद आता है कि वो तो सफ़र में ही सो गई थी।
इसलिए शायद वो इस वक्त काहिरा में है। वो बेड पर उठकर बैठती है और एक नज़र पूरे रूम को देखती है। वो रूम काफ़ी बड़ा, लग्जरियस और हाई मेंटेन था, जिसे बहुत ही खूबसूरती से सजाया गया था। ईरा बेड से उठती है और ग्लास डोर को साइड करके बालकनी में आती है और सामने का नज़ारा देख उसे और भी ज़्यादा अच्छा लगने लगता है, क्योंकि चारों तरफ ग्रीनरी था, नीचे बड़ा सा स्विमिंग पूल था। ईरा ये सब देख काफ़ी रिफ्रेशिंग फील करती है। कुछ देर वही खड़े रहने के बाद वो फ्रेश होती है और सिंपल सा टी शर्ट और प्लाजो पहन लेती है। फिर वो नीचे आती है और सीधे डाइनिंग एरिया की तरफ जाती है। उसे लगा था कि शायद वो और अव्यान यहाँ अकेले ही है, लेकिन उसने सोचा कि खुद से ही ब्रेकफास्ट बना लेती हूँ। पर जब वो वहाँ पहुँची तो सारी उसकी फेवरेट चीज़ डाइनिंग टेबल पर सजी हुई थी। ईरा के फेस पर इतने दिनों बाद खुद की फेवरेट खाने की चीज़ों को देखकर अलग ही चमक आ जाती है। तभी वहाँ उस बंगले की केयर टेकर आती है और उनकी उम्र लगभग 50 साल की थी। वो ईरा को ग्रीट करते हुए बोली, good morning ma'am, please breakfast कर लीजिए, सर ने कहा है और सर ने ये भी कहा है कि वो कुछ दिनों तक घर नहीं आएंगे, तो इसलिए मुझे आपका पूरा ख्याल रखना होगा। ईरा अव्यान की कुछ दिन तक घर ना आने की बात सुनकर बहुत खुश हो जाती है और खुशी खुशी आकर अपना ब्रेकफास्ट करने लगती है। वो औरत जिसका नाम हमीदा था, वो ईरा को ऐसे खुश देख स्माइल करने लगती है। हमीदा को ईरा बहुत मासूम लगती है। ईरा ब्रेकफास्ट करके लिविंग एरिया में जाकर बैठ जाती है और सोचने लगती है। वो कुछ सोचते हुए खुद से बोली, वो डेविल तो कुछ दिन तक यहाँ आएगा नहीं, तो अब मुझे इन दिनों में ही अपनी आयु के बारे में पता लगाना होगा, पर कैसे पता लगाऊं, कुछ समझ नहीं आ रहा। वो खुद सोच ही रही थी कि उसके दिमाग में कुछ आता है और वो तुरंत सायरा को कॉल करती है। इधर इंडिया में चोपड़ा विला, नकुल चोपड़ा के हाथ में लगी गोली की वजह से उनका एक हाथ पैरालाइज्ड हो गया था, इसलिए वो अब अपने एक ही हाथ से अपना काम कर रहा था। और वो जब भी अपने हाथ को देखता, उसे बचपन से लेकर आज तक ईरा पर जितने टॉर्चर किए थे, जितने उसे मारा था, सब याद आने लगता है और उसे किसी और की भी याद आती है। जब कोई उसे कहता था कि एक दिन इन्हीं हाथों को तुम्हारे जिस्म से उखाड़ फेंकूंगा, और आज सच भी हो गई उसकी बात। ये सब सोचते सोचते नकुल चोपड़ा की आंखें नफरत और गुस्से से जलने लगी। वो इस समय अपने बेड पर बैठा था। उसने गुस्से से अपने बगल रखे नाइट लैम्प को उठाकर फेंक देता है और पागलों की तरह चिल्लाते हुए बोला, अव्यान रावल, तुम ऐसी मौत मरोगे कि मौत भी तरस खाएगी तुम पर, और मेरी जान से बढ़कर बहन को तो मैं फिर भी से अपने कैद में कर लूँगा, तुम देखते जाओ।
ये कहकर वो किसी को कॉल करता है। उधर वो आदमी कॉल उठाता है और नकुल चोपड़ा उसके बैकग्राउंड की आवाज़ें सुन थोड़ा शर्मा जाता है, क्योंकि किसी लड़की की सिसकियाँ उसके फ़ोन के साफ साफ सुनाई दे रही थी। वो आदमी चिढ़ते हुए नकुल चोपड़ा से बोला, क्या हुआ, सुबह सुबह क्यों डिस्टर्ब किया? नकुल भी फिर गुस्से से बोला, अरे जो तुम सुबह सुबह अपनी हवस पूरी कर रहे हो, शर्म नहीं आती? न सुबह देखो न शाम, बस इन्हीं समय लगे रहते हो। वो आदमी उधर से नकुल चोपड़ा पर भड़कते हुए बोला, तुम भूल रहे हो कि तुम किससे बात कर रहे हो, इसलिए माइंड your language. Nakul खुद को शांत कराते हुए बोला, अच्छा अच्छा सॉरी, वो मैं पहले से ही गुस्से में था। मैं ये कह रहा था कि तुम अपना काम कब से शुरू कर रहे हो? वो आदमी जो उस लड़की के ऊपर था, इस बात को सुनकर उसके ऊपर से उठते हुए बोला, शुरू कर दिया है, पर उसने मेरी करोड़ों की प्रॉपर्टी बर्बाद कर दी और मैंने सुना है कि वो अभी इंडिया में नहीं है, पर कहाँ है ये नहीं पता, इसलिए वो इंडिया आएगा तो सीधे वार होगा अब, क्योंकि मैं अब अपनी जान को अपनी बाहों में लेना चाहता हूँ। ये कहकर वो आदमी उस लड़की को जाने का इशारा करता है। वो बिल्कुल नेक्ड थी और ऐसा लग रहा था कि उसे देखकर कि जैसे किसी जानवर ने उसे कुचला हो। वो लड़की भी इसी टाइप की थी, इसलिए वो भी एक लस्टफुल स्माइल करके अपने कपड़े लेकर उस रूम से बाहर चली जाती है। नकुल चोपड़ा उस आदमी की बात सुन बोला, ठीक है आने दो, तब मिलकर देखेंगे। और मेरी बहन भी बहुत और वो इतना ही बोला था कि उधर से उस आदमी के गुस्से में बोला, don't you dare talking nonsense for other her, otherwise I will kill firstly you and then him. Nakul Chopra उसकी डरावनी धमकी सुन कुछ नहीं बोला और फिर बस हाँ कर कर कॉल कट कर दे दिया। वो आदमी भी एक एविल स्माइल करते हुए अपने कपड़े पहनने लगा। काहिरा में ईरा गार्डन में टहल रही थी और अपने ही ख्यालों में गुम थी। तभी उसके फ़ोन पर सायरा का मैसेज आता है, जिसे पढ़कर ईरा की आंखें तारों की तरह चमकने लगी। उसमें किसी का सोशल मीडिया अकाउंट था जो मिस्टर अमन मेहरा के नाम से था। ईरा जल्दी से उस अकाउंट को ओपन करती है और अमन मेहरा को एक मैसेज सेंड करती है और रिप्लाई आने का वेट करने लगती है, पर कुछ देर बीत जाता है तब भी रिप्लाई नहीं आता। ईरा परेशान होकर उधर से बार बार अपने फ़ोन को चेक करते हुए टहलने लगती है, पर काफ़ी देर बीत जाता है पर कोई रिप्लाई नहीं आता। ईरा उदास हो जाती है और फिर बंगले के अंदर आ जाती है।
तो दोस्तों, आपको ये स्टोरी कैसी लग रही है? अगर अच्छी लग रही है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। तो मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.